हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी भूतपूर्व सैनिकों, जवानों, केंद्रीय कर्मचारी और pensioners के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में बात करेंगे। सभी भूतपूर्व सैनिकों, जवानों और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत बड़ा जजमेंट, एक बहुत ही जो भूतपूर्व सैनिक है उनके पक्ष में बहुत एक अच्छा जजमेंट लिया है और ये एक एम्प्लॉय फ्रेंडली जजमेंट है और ये सब पे लागू होगा। सभी भूतपूर्व सैनिक pensioners हैं, केंद्रीय कर्मचारी हैं, जेसी और जवान सब के लिए। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा फैसला जिसमें कि जो एक्स्ट्रा पेमेंट होती है उसकी रिकवरी के लिए अब कोई भी एम्प्लॉयर, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयर हो या केंद्रीय कर्मचारी हो गए या अर्धसैनिक बल हो गए, अगर किसी भी कारण किसी भी केंद्रीय कर्मचारी को एक्स्ट्रा पेमेंट मिलती है तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट या कोई भी एम्प्लॉयर्स को वापस नहीं ले सकता। उसके लिए चार पांच कंडीशंस हैं, उस केस में रिकवरी आप नहीं कर सकते हैं। जिसमें कि पहली कंडीशन ये है कि अगर गलती से आपके अकाउंट में आपके एम्प्लॉयर ने एक्स्ट्रा पैसे डाल दिए जो कि आपको नहीं देने चाहिए थे, और वो एक्स्ट्रा पैसे डालने के बाद पाँच साल की समय सीमा समाप्त हो चुकी है, उसके बाद से फिर आपका एम्प्लॉयर आपसे वो पैसे नहीं ले सकता, वो पैसे आपके हो जाएंगे। दूसरा दोस्तों बात करते हैं जो अगला है, अगर आप रिटायरमेंट का आपका एक साल रह गया है और कभी गलती से जो है आपके अकाउंट में जो है एक्स्ट्रा पैसे डाले जा चुके हैं, तो उस केस में भी जो एम्प्लॉयर है वो आपसे जो है एक्स्ट्रा पेमेंट जो डाले गए हैं वो नहीं ले सकता, क्योंकि इससे जो है, और ये ऐतिहासिक फैसला सुनाने का मतलब यही था कि इससे बहुत सारे जो गलती किसी और की है और उस टाइम पे जब आप रिकवरी करते हैं तब हो सकता है उनके पास पैसे ना हो, यूज़ कर चुके हों, तो इस केस में जो है ये एक ऐतिहासिक फैसला सुनाया गया। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको कोई सी हायर पोस्ट में प्रमोशन के अकॉर्डिंग आपको मिल जाता है, लेकिन आपने उस पर ज़्यादा काम, उस पर आपने काम किया ही नहीं है, बट आपको जो सैलरी मिली है उस पर मिली है, उस केस में भी आपसे वो रिकवरी नहीं कर सकते।
जहाँ जहाँ पे गलती से, वो भी गलती जो है अगर एम्प्लॉयर की है और उसका भी समय सीमा अगर पाँच साल से पहले पता चल जाता है तो तो रिकवरी पॉसिबल है। अगर पाँच साल तक नहीं पता चलता, उसके बाद आपको पता चलता है तो रिकवरी नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत सारे चीज़ों को सोच के ही जो है ये फैसला लिया गया है, जिससे कि जो एम्प्लॉई है जिसके पास ज़्यादा पैसे नहीं होते हैं, वो खर्च कर चुके होते हैं, किसी चीज़ में यूज़ कर चुके होते हैं, तो उस टाइम पे जाना, या कोई एक साल जिसका रिटायरमेंट कराया गया हो, अब वो कहाँ से पैसे इसका इंतज़ाम करेगा। तो इसी वजह से जो है ये एक ऐतिहासिक फैसला सुनाया गया है। इससे जो गलतियों की वजह से जो है एक्स्ट्रा पेमेंट मिल जाती है, उसकी उसका जो नुकसान है वो एम्प्लॉय को ना उठाना पड़े, इसी वजह से ये एक नया अपडेट निकाला गया है, एक नया फैसला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। तो दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट जो कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से है। अलग-अलग कंडीशंस हैं जिन कंडीशंस में जो है रिकवरी नहीं हो सकती है और वो देखना है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.